हम शुरू करते हैं आपकी worksheet नंबर डेढ़ सौ। तो पहले आप लोग इसे अच्छे से लेबल कर लेंगे, हिंदी की worksheet है, लिख लेंगे, क्लास लिख लेंगे, डेट डाल देंगे, अपना नाम, अपने टीचर का नाम आप लोग लिख लेंगे। नमस्ते बच्चों, उम्मीद है कि आप सभी स्वस्थ होंगे। यानी हेलो मेरे प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब? मैं उम्मीद करती हूँ आप सब अच्छे होंगे। बच्चों, हमने पाठ बस के नीचे बाघ पढ़ा, यानी हमने ये वाला पाठ पढ़ लिया है। ये पाठ पढ़कर आपको कैसा लगा? तो हमको तो बहुत अच्छा लगा, अब आप मुझे बताएंगे कि आपको कैसा लगा। कहानी में हमने पढ़ा कि बस में बाघ के आ जाने से उसमें बैठे लोगों के बीच भगदड़ मच गई थी, जिससे छोटा बाघ भी घबरा गया था। आइए आज हम पाठ के आधार पर कुछ वाक्यों को फिर से पढ़ते हैं। नीचे दिए गए वाक्यों को पढ़कर बताइए कि क्या इनमें से कुछ शब्द, कुछ शब्दों की वर्तनी को देखकर आपको कुछ अटपटा लग रहा है। तो देखिए यहाँ क्या लिखा है, वर्तनी कहते हैं तलफ़्फ़ुज़ को, वर्तनी कहते हैं प्रोनाउंसिएशन को, है ना, जो हम बोल रहे हैं, स्पेलिंग इनकी, ठीक है। तो कहते हैं कि अब आप इनको ज़रा पढ़िए, तो आप बताइए क्या आपको कुछ अजीब सा लग रहा है इन्हें पढ़ने के बाद। तो चलिए देखते हैं। तो यहाँ क्या लिखा है, छोटे बाघ ने देखा कि वश का दरवा दरवाज़ा खुला है। तो देखिए अब ये वश नहीं होगा, ये होना चाहिए बस, बा सा बस, और ये होना चाहिए दरवाज़ा, दारा दर, वाह वाह में आकर अंडा, जा जा में आकर अंडा, दरवाज़ा, ठीक है। आप कहेंगे मैम लिखा तो जा है, पढ़ा जा क्यों? तो देखिए जा के नीचे जब हम ऐसे डॉट लगा देते हैं ना ये वाला, तो ये जा के बजाय जा हो जाता है, तो दरवाज़ा। आजकल पता है क्या, लोग अपने आप को बहुत ज़्यादा मॉडर्न समझने लगते हैं और वर्ड्स को गलत पढ़ते हैं और सोचते हैं कि हम स्टाइल में बोल रहे हैं, है ना, वही चीज़ है यहाँ पे। अब देखिए वश में, अब देखिए वही बात आ गई, तो बस है ये, बस नहीं है, बस में कई लोग बैठे थे। अच्छा, और इसका एक वजह ये भी है कि कुछ लोग जो बहुत ज़्यादा मतलब गांव से बिलोंग करते हैं, ठीक है ना, तो उनके तलफ़्फ़ुज़ में भी ये प्रॉब्लम होती है। भाई उनके घर में यही बात बोली जा रही है तो वो वही बोलने लगते हैं, है ना। तो ये थोड़ी सी गांव की प्रॉब्लम भी होती है, तो हम उसको नहीं कह सकते। लेकिन कुछ लोग मैंने देखे हैं जो फूल को क्या बोलेंगे, फूल बोलेंगे। अरे भाई जब वो फूल है तो आप फूल बोलें, है ना। अच्छे खासे वर्ड्स के हाथ पैर तोड़ देते हैं बिल्कुल। चलिए खैर हम पढ़ते हैं। तो यहाँ पे क्या होगा, बस, बस में कई लोग बैठे थे। बाघ ने यहाँ क्या लिखा है देखिए, बस है ना, तो क्या होगा, बस, बस के ये क्या लिखा है, भीतर, तो भीतर नहीं होता, भीतर होता है। देखा, अरे ये देखिए नीचे आपको लिखा हुआ मिल रहा है, आप देख सकते हैं, यहाँ बस है, यहाँ बस है, यहाँ दरवाज़ा है, यहाँ दरवाज़ा है। देखिए यहाँ पे भी बस है और यहाँ क्या है, बस, ठीक है।
तो देखिए ये क्या लिखा है, भीतर। तो भीतर नहीं होता, भीतर होता है, ठीक है, कि बस ने, बाघ ने बस के भीतर देखा, यानी अंदर देखा। बस में ज़्यादातर लो, लोग दाईं तरफ बैठे थे। तो तलफ लिखा है, तो तलफ तो नहीं होता, क्या होता है, तरफ, है ना। तो दाईं तरफ बैठे थे। तो देखिए यहाँ क्या लिखा है, जी हाँ आपने सही पहचाना। इन वाक्यों में आए गहरे रंग के शब्द, यानी जो लाल रंग के शब्द हैं, जैसे बस, दरवाज़ा, भीतर, तक, तलफ सही नहीं है, मतलब इन शब्दों की जो वर्तनी है वो सही नहीं है। चलिए इन वाक्यों को फिर से पढ़ते हैं और इन शब्दों की सही वर्तनी जानते हैं। तो देखिए यहाँ आपको ये सही वर्तनी भी बता दी गई जो कि हमने पढ़ ली है। आगे पढ़ते हैं तो देखिए यहाँ लिखा है, आइए वर्तनी का कुछ और अधिक अभ्यास करते हैं। तो चलिए देखते हैं कि क्या अभ्यास करना है। तो यहाँ लिखा है, नीचे दिए गए चित्रों के लिए एक सही वर्तनी वाला और एक गलत वर्तनी वाला नाम लिखा गया है। यानी जो चित्र है इसमें एक सही वर्तनी है और एक गलत वर्तनी है। तो आपको क्या करना है, सही नाम को पहचानिए और उसे नीचे लिखना है आपको, ठीक है। तो अब आप देख सकते हैं ये क्या है, ये है गुब्बारे, ठीक है। तो गुब्बारे में दो बार बात है, ठीक है। तो आप इसको सही है, इसको आप नीचे यहाँ लिख लेंगे। ऐसे ये क्या है, तरबूज, तो ये वाला ठीक है। हम्म, इसी तरह से है रेलगाड़ी, तो ये वाली ठीक है। इसी तरह से है छाता, तो ये वाला ठीक है, ठीक। तो आप इसे लिख लेंगे। अगर आप चित्र बनाना चाहें तो बना सकते हैं और अगर नहीं बनाना चाहें तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। आगे पढ़ते हैं। तो देखिए यहाँ लिखा है, पाठ के आधार पर नीचे गहरे शब्दों की वर्तनी को सही करके वाक्यों को दोबारा लिखिए, ठीक है। तो अब आपको क्या करना है, ये जो गहरे कलर के शब्द हैं इनको सही करना है और पूरे सेंटेंस को दोबारा इस जगह पे लिखना है। तो अब मैं आपको ना इनकी सही वर्तनी बता दूंगी, बाकी आप एज इट इज़ दोबारा से यानी बिल्कुल सेम ऐसे ही लिख लेंगे। जैसे अब आप लिखेंगे बाघ ने अपना सर दाहिनी तरफ मोड़ा, तो अब क्या होगा कि बाघ ने अपना सर सिर दाहिनी, तो दा ही नी, दाहिनी, ठीक है। तो आप ऐसे लिख लेंगे दाहिनी तरफ मोड़ा, ठीक। तो पूरा सेंटेंस लिखेंगे, बस ये वाला आप काट के इसकी जगह पे ये लिख लेंगे, ठीक है। आगे क्या लिखा है, बाघ ने, सॉरी बाघ जंगल से सड़क की तरफ आ गया था। तो देखिए जंगल ये गलत लिखा है, जंगल ऐसे लिखा जाता है। तो आप यहाँ पे जो जंगल है इसकी जगह पे इस जंगल को कर देंगे, आप लिखेंगे बाघ, तो ये वाला जंगल काट देंगे, ये वाला लिखेंगे जंगल से सड़क की तरफ आ गया था, कर लेंगे ऐसे। अब देखिए ये क्या लिखा है आपका, सड़क पर एक बस खड़ी थी, तो ये सड़क नहीं होगा, ये क्या होगा, सड़क, सड़क, सड़क।
आप लिख लेंगे, देखिए वैसे सड़क यहाँ लिखा हुआ है तो आप लिख लेंगे सड़क पर एक बस खड़ी थी, ठीक है। इसी तरह से आप अगला क्या लिखा है, बाघ दुबक कर बैठ गया, तो क्या होगा, बाघ दुबक, ये दु बा और का, दुबक, ठीक है, बाघ दुबक कर बैठ गया, तो आप इसे सही कर लेंगे, तो बाघ और दुबक यहाँ से लिख लेंगे, कर बैठ गया, ठीक है ना। तो चलिए आगे देखते हैं। अब यहाँ लिखा है इस कार्यपत्रिका में आप जो आपकी पाठ्य पुस्तक है उसके 50 नंबर पेज को भी कर सकते हैं अगर आप करना चाहें। इसके अलावा आपके मैम से यानी टीचर से कहा गया है कि आप बच्चों को अच्छे से समझाएं, उनकी मदद करें इस worksheet को करने में। इसके अलावा आपके मम्मी पापा को बताया गया है कि आप बच्चों को बताइए कि बाघ हमारा राष्ट्रीय पशु है। देश में बाघों की संख्या बहुत कम हो जाने के कारण बाघ बचाओ अभियान भी चलाना पड़ा है गवर्नमेंट को, है ना। बाघों की संख्या बढ़ाने के लिए बाघ अभयारण्य भी बनाए गए हैं जहां उन्हें पूरी सुरक्षा दी जाती है। तो ये सब आप जानते हैं कि पहले ज़माने में लोग शिकार करते थे, अपने मज़े के लिए बाघ को मार दिया करते थे। उसका नतीजा आज ये है कि बाघ की जो प्रजाति है वो पूरी तरह से ख़त्म होने वाली है। इसीलिए गवर्नमेंट ने बाघ बचाओ अभियान चलाया है, बाघों को सुरक्षित किया जा रहा है। चलिए तो आज की वीडियो को हम यहीं ख़त्म करते हैं। आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ से लाइक और शेयर करें। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.